हे कॉमर्शियंस, मुझे पता है कि तुम्हारा कल बीएसटी का एग्जाम है और तुम अभी तक बहुत ज़्यादा टेंस हो क्योंकि तुम्हें नहीं समझ में आ रहा कि केस स्टडी को कैसे सॉल्व किया जाए। तो यहाँ पर मैं तुम्हें स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ कि कैसे केस स्टडी क्रैक होती है। तो तुमको यहाँ पर लाइव समझ में आएगा कि भैया कैसे केस स्टडी को सॉल्व करना है और कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स अपने दिमाग में रखना है। तो चलो यार जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सारे कॉन्सेप्ट्स को ख़त्म करते हैं। अब देखो जो केस स्टडी है वो दो फॉर्म में तुमको आने वाली है। एक केस स्टडी होगी जिसमें तुमको एमसीक्यू पूछा जाएगा और एक केस स्टडी होगी जो कि टोटली अपनी वाली केस स्टडी होती है जहां पर अपन को पूरा का पूरा क्वेश्चन दिया होता है। जैसे कि यहाँ पर है, आगे बताऊंगा तो ये हो जाता है, जैसे कि ये पूरी केस स्टडी दी गई है तुमको और आखिरी में तुमको बोला गया है कि तुमको नेम और एक्सप्लेन करना कौन सा मार्केटिंग कॉन्सेप्ट यहाँ पे लगा हुआ है। तो ये दो तरीके की केस स्टडी हो जाती है। अब सबसे पहले एमसीक्यू वाली केस स्टडी आती है। तो मैं तुमको बहुत ईजिली यहाँ पे समझा देता हूँ कि जो एमसीक्यू वाली केस स्टडी होती है ना, उसमें तुमको सबसे पहले डायरेक्टली जाकर के एमसीक्यू देख लेना है। यानी कि तुम्हारी रीडिंग जो पैसेजेस होती है ना, रीडिंग इंग्लिश पैसेजेस वाला, वो बिल्कुल सेम यहाँ पर चल रहा होता है। तो अगर तुम पहले इसके ऑप्शंस को देख लोगे तो तुमको समझ में आ जाएगा कि ये किस चैप्टर से रिलेटेड है। जैसे कि यहाँ पर अगर मैं ऑप्शन को पहले ही देख लेता हूँ तो मुझे समझ में आ जाएगा ये मार्केटिंग चैप्टर का है, ठीक है। लेकिन अब मैं तुमको फॉर एग्जाम्पल ऐसा होता कि यहाँ पर ऑप्शंस नहीं दिए होते और हमको क्वेश्चन को पढ़ना होता तो हमको समझ में कैसे आता ये मार्केटिंग का है। तो सबसे पहले हम थोड़ा सा ऊपर चलते हैं, ऊपर चल के इसको रीड करना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आता है read the following text and answer the following question. Jingle is a famous chain selling a large variety of products in the Indian market. तो इंडियन मार्केट में बहुत लार्ज वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट्स ये सेल कर रहे हैं। अब जैसे ही बहुत सारा लार्ज वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट का नाम मैं सुनता हूँ ना, ये लाइन, तो मेरे दिमाग में क्या आएगा, ये डिपार्टमेंटलाइजेशन की बात कर रहे हैं, ये, अ, जो डिविजनल डिपार्टमेंटलाइजेशन होता है जो कि ऑर्गेनाइजिंग का, उसकी बात कर रहे हैं। मेरे दिमाग में सबसे पहले ये आएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर थोड़ा कंफ्यूज हो जाऊंगा, बट मैं आगे पढ़ने की कोशिश करूंगा कि आगे क्या बोल रहा है, अभी से अपनी राय नहीं बनाऊंगा। बट हाँ, अब सबसे पहले हमको क्या करना है, जितने भी कीवर्ड्स हैं जो कि हमको कुछ ना कुछ सिखाते हैं, कुछ ना किसी तरफ हिंट दे रहे होते हैं, उनको हमको यहाँ पर अंडरलाइन कर लेना है। तो मैं यहाँ पर लार्ज वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट्स अपने पेपर में मार्क कर लूँगा। अगर आपका इन्विजिलेटर आपको चिल्ला रहा है कि क्वेश्चन पेपर में कुछ नहीं लिखना है, ये नहीं करना है, तो आप यहाँ पे डॉट भी बना सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पर ऐसे करके छोटे-छोटे डॉट बना दूंगा इनके नीचे ताकि मुझे समझ में आए। और अगर ऐसा ही है तो फिर तो भाई पूरी लाइन खींचेंगे, ठीक है। और पेंसिल से करना ताकि आप बाद में मिटा भी सको उसको अगर कोई दिक्कत होती है, पेन से मत कर देना। तो लार्ज वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट्स मेरा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि मुझे कुछ सिखा रहा है। Then these products are These products include chips, biscuits, uh, sweets and squashes. It charges a comparatively higher price than its competitors as it sells quality products. तो यहाँ पर क्वालिटी प्रोडक्ट्स की बात की गई है, ठीक है। तो अगर क्वालिटी प्रोडक्ट्स की बात की गई है भैया, तो यहाँ पर मेरे को मार्केटिंग कॉन्सेप्ट से याद आ रहे हैं, क्योंकि ये कम प्राइस, मतलब ज़्यादा प्राइस में बेच रहे हैं लेकिन क्वालिटी प्रोडक्ट्स दे रहे हैं। तो यहाँ पर मार्केटिंग का थोड़ा थोड़ा मेरे को अंदाज़ा लग रहा है। Besides it offers regular discount to customers and easy credit terms to its retailers. Retailers को इजी क्रेडिट टर्म्स दे रहे हैं, ठीक है, कस्टमर की हेल्प कर रहे हैं। It has five of its retail shops. अब जैसे शॉप्स की बात कर रहे हैं ना कि रिटेल शॉप्स है, मुझे अब यहाँ पे प्लेस याद आ रहा है, यानी कि जो प्लेस मिक्स होता है ना वो याद आ रहा है मार्केटिंग का। देन हो जाता है it also sells through its various grocery stores so that the products can be made available to the customers at the right place, right quantity, right time. जैसे ही ये आता है अब मैं पूरी तरीके से श्योर हो जाऊंगा कि भैया ये मार्केटिंग का ही है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर प्लेस मिक्स की बात की गई है। तो पूरे जैसे राइट क्वांटिटी राइट टाइम, ये तो भाई यही है, ठीक है। देन हो जाता है but is also concern about the potential customers about it can deliver the message compulsively, ठीक है, ये सब वही चीज़ दिया हुआ है। Okay, so there is one scheme that company has decided to launch where chips will be provided with an additional cold drink for a particular time period. It not only satisfies its customers but also provides employment to handicapped people, यानी कि सब कुछ कर रहा है। अब जल्दी से हम इसके MCQs पर चलते हैं तो हमको थोड़ा सा और अच्छे समझ में आएगा। The above para describes the combination of variables used by Jingle to offer its uh, to prepare its market offering. The combinations of variable used by Jingle to prepare its market offering is termed as. तो इसमें क्या हो जाता है, प्रमोशन, सेल्स, प्राइस और मार्केटिंग। तो देखो सिंपल सी बात है, प्रमोशन हो सकता है बिल्कुल, सेल्स मिक्स तो कुछ होता ही नहीं है तो ये तो बिल्कुल कट जाएगा। लेकिन अगर मैं प्राइस मिक्स की बात करता हूँ तो ये भी हो सकता है। लेकिन अगर मैं मार्केटिंग मिक्स की बात करता हूँ तो इसमें तो भाई प्रोडक्ट भी आता है, प्राइस भी आ जाता है, सेल्स भी, मतलब हर चीज़, पूरे फोर पीस आ जाते हैं। तो यहाँ पर मार्केटिंग मिक्स का करेक्ट आंसर हो जाता है। तो अगर मैं सिंपली बात बोलूँ तो मार्केटिंग मिक्स इसका बिल्कुल ही बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नाउ नेक्स्ट पर चलते हैं। नेक्स्ट आ जाता है it also sells products to various grocery stores that products are available made to the right place, right time, right quantity. तो ये तो मैं तुमको ऑलरेडी बता चुका हूँ, ये प्लेस से रिलेटेड है, तो यहाँ पर प्लेस जो है करेक्ट आंसर हो जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। देन हो जाता है identify the sales promotion technique used by Jingle for everything, like इसके जो प्रमोशन के लिए। तो यहाँ पर सेल्स प्रमोशन टेक्निक इन्होंने कौन सी यूज़ करी थी, इनने क्या प्रोडक्ट कॉम्बिनेशन बनाए थे, इनने रिबेट दिया था, इनने क्वालिटी क्वांटिटी प्लस दिया था, या फिर यूजेबल बेनिफिट्स दिए थे। देखो मैं सबका मतलब समझा देता हूँ पहले। अगर मैं यूजेबल बेनिफिट्स की बात करता हूँ तो क्या यहाँ पर यूज़ करने में कोई बेनिफिट्स हैं, क्या यहाँ पर कुछ अदर क्वांटिटी मैंने ज़्यादा दी थी, क्या मैंने रिबेट दिया था। देखो यहाँ पर अगर मैं क्वेश्चन पे जाता हूँ वापस, अगर मैं क्वेश्चन पे वापस जाता हूँ तो यहाँ पर, यहाँ पर इन्होंने बोला है कि इन्हें डिस्काउंट दिया है, बट तुमको ये समझना पड़ेगा कि डिस्काउंट और रिबेट में डिफरेंस होता है, ठीक है, डिस्काउंट और रिबेट में डिफरेंस होता है, तो यहाँ पर हम नहीं कर सकते। तो इनने क्या किया है, इनने यहाँ पर किया है प्रोडक्ट कॉम्बिनेशन। अगर आप ध्यान से देखते हो यहाँ पर अगर आकर के, तो it has, uh, increase its sales, uh, but it is also concern about the impact of potential customers. तो हाँ ये देखो, so there is one scheme that company has decided to launch where chips will be provided with additional cold drink product combination. दो प्रोडक्ट्स को कंबाइन कर दिया, इसलिए यहाँ पर product combination is the right answer. ठीक है, दो प्रोडक्ट्स को कंबाइन करके बेच रहे हैं। ऐसा नहीं, अगर ये थोड़ा अब ऐसा बोल रहे थे कि हम थर्टी परसेंट ज़्यादा दे रहे हैं, थर्टी एम एल ज़्यादा दे रहे हैं, तो फिर मैं क्वांटिटी प्लस पे जाता, पर क्योंकि ये चीज़ है तो हम इस पर नहीं जाएंगे। आगे बढ़ते हैं तो जाता है it charges a comparative higher price than its competitors and it sells quality products. यहाँ पर कौन सी चीज़ यहाँ पर बताई गई है, तो यहाँ पर अगर मैं सिंपल सी तुमको बात बोलता हूँ तो यहाँ पर प्राइस के बारे में बात की गई है। अब तुम क्वालिटी से प्रोडक्ट पे मत चले जाना, यहाँ पर प्राइस की बात की गई तो ऑफकोर्स ये बात है इसका आंसर प्राइस ही होगा, क्योंकि प्राइस की बात की जा रही है। अब देखो फिर से हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, हमको क्या ट्रिक अपनाना है, सबसे पहले एमसीक्यू देख लेना है। तो यहाँ पर भी ऑफकोर्स ये बात है, ये मार्केटिंग का है, तो ये सारे क्वेश्चंस मैंने मार्केटिंग के लिए हुए हैं, पर अगर आप लोग को नहीं भी पता होगा तब भी आप देख सकते हो कि मार्केटिंग का ही है। अब अगर फॉर एग्जांपल ये क्वेश्चन एमसीक्यू में नहीं आया होता, डायरेक्टली आया होता, तो मुझे कैसे पता चलता है मार्केटिंग का है, चलो जल्दी से देखते हैं। तो सबसे पहले मैं इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स को यहाँ पे मार्क कर लूँगा। तो every time I travelled people used asked me to bring them chips, khakhra and pickles from all over the country. ठीक है, यहाँ पर सारी कंट्री से अलग-अलग टाइप की वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट्स लेकर के आ रहे हैं। इससे मुझे कोई भी आइडिया नहीं लगा, तो ये लाइन मेरे लिए कुछ मतलब की नहीं है, ये सिर्फ एक स्टेटमेंट है। Finally she and her college, she and her colleague Sumit decided to make a business out of it. इससे भी कुछ समझ में नहीं आया। They launched a Facebook page. अब देखो इनने फेसबुक पेज डाला है, asked people what they wanted. अब देखो जैसे इनने ये बोला व्हाट दे वांटेड, ये कहीं ना कहीं से कुछ इन्फॉर्मेशन जनरेट करने की कोशिश कर रहे हैं। And they came with a list about hundred places and tied with two dozen of vendors to begin with. यानी कि इन्होंने क्या किया, अगर मैं सिंपली बताऊं तो इनने फेसबुक पेज बनाया और फिर इन्होंने लोगों से पूछा कि भाई उनको क्या चाहिए है, एंड देन एक लिस्ट के साथ आए और इनने हंड्रेड प्लेसेस के साथ दो डजन, यानी कि दो दर्जन जो कि हिंदी में बोलते हैं, टू डजन वेंडर्स के साथ यहाँ पर इनने क्या किया, यानी कि मतलब समझ लो तुम कितना चौबीस वेंडर्स के साथ यहाँ पर इनने चालू किया। They were searching people from Jaipur. अब देखो फिर से सर्च कर रहे हैं लोगों को, ठीक है, तो they are gathering information and they are searching something, ठीक है। From, uh, who want spices from Kerala, people from Panipat who wanted halwa in Jammu Kashmir, uh, uh, Jammu, uh, and people from Delhi who ordered fresh tea leaves from Darjeeling, ठीक है। तो इनने अलग-अलग लोगों से पूछा कि उनको क्या-क्या चाहिए एंड फिर उसके हिसाब से इनने नीड को पूरा किया। और जैसे ही इनने नीड एंड वांट्स को पूरा किया, मैं फिर से मार्केटिंग चैप्टर पे आ जाता हूँ, ठीक है, इससे मुझे डायरेक्टली समझ में आ जाएगा। And now through their business they wish to bridge the gap between seller and buyers. जब भी ऐसा शब्द आए कि bridge gap between sellers and buyers, वो हमेशा मार्केट ही होता है एंड यहाँ पर प्लेस की बात की जा रही है। Their business is now worth millions. अब सबसे पहले यहाँ पर बोला गया है which mark, which function of marketing was performed by both friends while acquiring information about people's choices through Facebook page. यानी कि बेसिकली कौन सा फंक्शन यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है मार्केटिंग का।
तो gathering and analysing market information, marketing planning, branding, none of these. इनने अपने का कुछ नाम तो रखा नहीं, तो ब्रांडिंग तो अपना आप कट जाता है। इनने कोई मार्केट प्लानिंग भी नहीं करी कि हमको ऐसे सेल करना है। तो बेसिकली इसका जो सही आंसर आता है that is gathering and analysing market information. सबसे ईजिएस्ट था, कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं होना चाहिए। द नेक्स्ट हो जाता है which promotional tool is suitable for them. तो यहाँ पर कौन सा प्रमोशनल टूल यहाँ पर सूटेबल होगा? तो यहाँ पर ये किस पे काम कर रहे हैं, इनका एक फेसबुक पेज है, एफ बी का पेज है। तो हम बिल्कुल समझ चुके होंगे कि यहाँ पर एडवर्टाइजिंग करना है, क्योंकि फेसबुक पे क्या एडवर्टाइजमेंट करते हैं अपन, फेसबुक एड्स, Instagram एड्स चलाते हैं, ठीक है, ये सब चीज़ें हो जाती हैं। तो ये हो जाता है। Important element of marketing mix that Anushka and Sumit have to be involved in for making the goods available to the customer at the right place, right quantity and the right time. अभी बताया था, मतलब इसको तो ना बताने जरूरत ही नहीं है, इतना बेकार चीज़ हो चुका है। प्लेस, ठीक है, इसका राइट ऑप्शन है, अब तुम लोग इसको देख लेना। नेक्स्ट आ जाते हैं, अब यहाँ पर शॉर्ट आंसर्स क्वेश्चन आ जाते हैं, यानी कि जिसकी मैं बात कर रहा था। तो चलो जल्दी से समझते हैं कि इसमें क्या बताया गया है। अब देखो, अब जैसे कि मैंने बोला था सेम चीज़ यहाँ पे करना है। सबसे पहले इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स को मार्क करना और फिर उससे अपन को दिमाग लगाना है कि वो किस तरफ इशारा कर रहे हैं, ठीक है। तो Flipkart was set up by two software engineers from Indian Institute of Technology Delhi. मुझे कोई मतलब नहीं है, सचिन बंसल, ओके आ गए, सचिन बंसल एंड विनय बंसल, ठीक है, कोई मतलब नहीं है मुझे इनसे। It sold many items under various categories. अब देखो यहाँ पर अलग-अलग के बारे में बात की जा रही है, अप्लायंसेस करे हैं, अपैरल्स किए हैं, बुक्स किए हैं, और यहाँ पर October being the festive season of India, the big commerce companies were looking to lure buyers through various attractive discounts. तो इनने बहुत सारे अट्रैक्टिव डिस्काउंट्स एंड ऑफर्स दिए हैं, ठीक है। अब डिस्काउंट्स एंड ऑफर्स दिए हैं तो ये एक तरीके की प्रमोशनल टेक्निक है, ठीक है। तो यहाँ से मेरा दिमाग चल जाएगा, मार्केटिंग ही कर रहे हैं। Flipkart too declared its sales on, uh, October 6 2014। कोई जरूरत नहीं इसको मार्क करने की, आपको क्या मार्क करना है, ये वाली लाइन मार्क कर लेना है, ठीक है। देन हो जाता है आपका, uh, the company spent a huge amount of money on its ad campaigns, installing surveys to handle online traffic and deploying staff for processing the orders and delivering the goods. अब देखो यहाँ पर ये थोड़ा सा प्लेस की बात भी कर रहा है, प्लेस यानी कि लोगों तक पहुँचाना, ठीक है। जहाँ पर भी लोगों तक गुड्स पहुँचाने की बात आएगी मेरे दिमाग में प्लेस चलेगा। Unfortunately for them, things did not turn out quite as they expected. Flipkart servers crashed. Flipkart के जो सर्वर्स थे वो क्रैश हो गए। Items went out of stock and prices of items changed during sale. Buyers were outraged and took the social media to express their ire, यानी कि इनकी बेइज्जती कर दी। Manufacturers to accuse the company for selling goods, ठीक है, और बेइज्जती हो रही है।
Below the selling price. To protect the image of the company, Flipkart founders sent an apology letter to the buyers regretting the inconvenience caused by cost and assured them that they would deliver best better prices in future. Despite the hue and cry, Flipkart begin, uh, sorry, witnessed a mega sale of 100 million, 6 million dollar in 10 hours. अब यहाँ पर हमको बताना कौन सा मार्केटिंग कॉन्सेप्ट जो है वो यूज़ किया गया है, और यहाँ पर आगे ये भी लिखा हुआ है was use by Flipkart to protect the image of the company. तो देखो मैं तो बोलूँगा अब इसको देख करके मुझे लग रहा है कि शॉर्ट आंसर्स भी आते हैं, तो पहले ही क्वेश्चन पढ़ लेना, इतना दिमाग नहीं लगाना पड़ेगा, समझ रहे हो। तो यहाँ पर पहले से ही देख लो कि प्रोटेक्ट करने का, इमेज प्रोटेक्ट करने की बात की गई है। अब मैं पूरे उसको उठा के देख लूँ मार्केटिंग चैप्टर में, तो कहीं पर भी आपको ऐसा बोला जाता है कि प्रोटेक्ट करना है इमेज को, तो ये सीधे सीधे जाता है, रिलेट करता है। अगर तुम्हारे दिमाग में आ गया आंसर तो बहुत अच्छी बात है, जिनको नहीं पता उनके लिए बता दूँ कि पब्लिक रिलेशन इसका आंसर है। पब्लिक रिलेशन से ही हम अपनी इमेज को यहाँ पर बचाते हैं। कभी भी कोई न्यूज़ चैनल में चले जाओ तो पॉलिटिशियंस एक दूसरे से लड़ते रहते हैं, वो क्या कर रहे हैं, पब्लिक रिलेशंस कर रहे हैं। तो यहाँ पर बेसिकली पब्लिक रिलेशन करके इनने अपने आप को बचाया है। और बस यहाँ पर आपको पब्लिक रिलेशन जो है उसको अच्छे से यहाँ पर जो है, अ, इंट्रोड्यूस कर देना है, यानी कि एक्सप्लेन कर देना है, इंट्रोड्यूस नहीं एक्सप्लेन कर देना है। यहाँ पर बता देना है कि कैसे हमारे सस्टेन्ड एफर्ट्स होते हैं ताकि हम इस्टेब्लिश कर सकें एंड मेंटेन कर सकें अपनी गुडविल को, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसको समझा देंगे। द नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आ जाता है, uh, explain the following two functions of marketing, standardization and grading, packaging and labelling. ये डायरेक्ट क्वेश्चन है तो यहाँ पर हमको ये नहीं करना है। ऑल्सो मैं आप लोग को एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि आपकी 80% case studies आने वाली हैं कल के क्वेश्चन, uh, क्वेश्चन पेपर में, और 20% आपकी जो है नॉर्मल जो क्वेश्चन है, डायरेक्ट क्वेश्चन है वो आते हैं, ठीक है। तो आपको केस स्टडी के साथ रहना है। अब यहाँ पर मैं ये वाला भी जल्दी से पढ़ के इसका बता देता हूँ, ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करता हूँ। तो Oriflame has been working with skin care and that has been the area of expertise for more than 40 years. तो एक्सपर्टीज की बात आ गई है, ठीक है। They combine their products with the best of the nature has got to give with science behind it, यानी कि अच्छी क्वालिटी है। Pure ingredients are very strict manufacturing standards, little energy waste and strong environmental policies are the manufacturing mantras of the company. Oriflame is aware of the growing concerns of the environment, so it providing products which are not tested on animals without any perfume, natural ingredient cannot harm the skin, allergies, environment friendly है, ठीक है। तो यहाँ पर स्किन केयर प्रोडक्ट्स बना रही है बेसिकली, और यहाँ पर इसने बहुत अच्छे से यहाँ पर सब कुछ चीज़ें करके रखी हुई हैं, ठीक है। तो अब बात आ जाती है कि इसमें अपना क्या आंसर होगा। तो मैं आप लोग को चाहता हूँ थोड़ा सा गेस करें कि इसमें क्या बात की गई है। अब यहाँ पर हम लोग थोड़ा सा क्वेश्चन पढ़ लेते हैं, तब तक आप गेस करो। Identify and explain the marketing philosophy followed by the company. अब देखो यहाँ पर पूरा का पूरा अगर मैं पढ़ूँगा तो एनवायरनमेंट से रिलेटेड बात की गई, और फिलॉसफी में मैं जितने ही पढ़ लूँ, चाहे वो प्रोडक्ट हो चाहे वो आपका कुछ भी हो, सबसे पहले यही बोला जाता है कि कैसे क्या होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान से देखेंगे तो एनवायरनमेंट की अगर बात की गई है तो डायरेक्टली अगर मेरा दिमाग जाएगा तो वो जाएगा सोशल, सोसाइटल मार्केटिंग फिलोसफी में, ठीक है। तो सोसाइटल मार्केटिंग कॉन्सेप्ट जो है वो यहाँ पर लग जाता है, थोड़ा सा लिख देते हैं यहाँ पे सोसाइटल, ठीक है। तो ये वाली फिलोसफी यहाँ पे लग जाएगी। क्यों लग जाएगी भैया? मार्केटिंग की बात की गई है, ठीक है। तो मार्केटिंग की बात की गई है तो यही लग जाएगी। ओके, आगे बढ़ते हैं। तो अब आता है इसका मेन फोकस क्या है। तो देखो मेन फोकस जो है यहाँ पर मार्केटिंग के ऊपर बेसिकली यहाँ पर मीन्स एंड एंड्स क्या है। मीन्स एंड एंड्स की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर ये लोग प्रॉफिट कमाना चाहते हैं थ्रू, यहाँ पर इन लोग क्या करना चाहते हैं, प्रॉफिट कमाना चाहते हैं थ्रू सोसाइटल, थ्रू सोसाइटी का वेलफेयर करके। तो आप ये लिख सकते हो कि इन लोग प्रॉफिट अर्न करना चाहते हैं सोसाइटी का वेलफेयर करके एंड कस्टमर को सेटिस्फाई करके। तो यहाँ पर बेसिकली अगर मैं आपको सिंपल सिंपल बात बोलूँ तो आपको सिर्फ और सिर्फ सोसाइटल मार्केटिंग को अच्छे से यहाँ पे फोकस करके लिख देना है। अब देखो आई होप सो आपको यहाँ तक बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो क्लियर हो गई होंगी। एंड इस वीडियो को मैं ज़्यादा बड़ा नहीं बनाना चाहता, इसमें आपकी और भी मैंने केस स्टडी दे करके रखी हुई हैं जिसको आप आराम से सॉल्व कर सकते हो एंड कोई दिक्कत नहीं जाएगी, आपको बस ऐसे ही सॉल्व करना है। अब क्योंकि कल तुम्हारा पेपर है तो मैं नहीं चाहता मैं तुमको बहुत सारी केस स्टडी सॉल्व करवा दूं एंड तुम यहाँ पर इसी वीडियो को देखते रह जाओ, तो मैं नहीं चाहता हूँ तुम ज़्यादा कहीं पर भी पढ़ो। तो मैंने इसके आंसर्स प्लस बहुत सारी case studies को यहाँ पर ऑलरेडी दे दिया है एंड इस शीट को मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर फिर से देखना, मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर इसको अपलोड कर दूंगा और इसमें आंसर्स भी हैं। तो आप मेरे डिस्क्रिप्शन पे जाकर के टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए एंड वहाँ से आप इस शीट को जो है एक्सेस कर पाएंगे। एंड आगे भी जो फ्यूचर कंटेंट होगा, चाहे वो अकाउंट्स का हो चाहे वो CUET का हो, वहाँ पर आप जा कर के ले सकते हैं। तो चलो यार, थैंक यू सो मच। आज की वीडियो जो थी वो अलग टाइप की थी, इस पर मेरा फेस आपको नहीं देखा होगा, बट कोई नहीं, ये वाली वीडियो बनाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था और ऐसी ही और videos मैं बनाता रहूँगा। तो चलो यार, थैंक यू सो मच, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।